हेलो अब्रिवन वेल्कम दो जेके करें इंसिट्यूट देखिए हम अपने आई पेसी नेमिंग पढ़ने की सीरीज में कवी सारे पार्ट्स कर चुके हैं हम लोग कई सारे फंक्शनल ग्रूप के आई पेसी पढ़ें और साथ हम कुछ मिक्स वाला भी पढ़ें अभी तक जिता भी पढ़ा है ना उसमें हम लोगोंने कॉंपेटीशन के पॉंट और व्यू से भी बात रखी हैं तो अपने अपने सलेबस की बात हम करी रहें इसके बा हमठी चाह दो अल्कोहल मेरे पास All होता था ठेक devraitink्स में उसका नाम हड्राक्शी होता था ठेक है साइख्ली कंपॉंड के साथ यूज वो सकता है जैसे कि हमने Alg jut हैं अगर आगर एदी में डबल बॉंड या तृपल बॉंड भॉंड हो जाँ पर सिम्पल ओपेंचेन के साथ डबल बॉंड हो या तृपल बॉंड हो तो उसके साथ भी अलकॉर्ट की नेमिंग कैसे होती है उसके हम लोगों ने बात की थीडिक है थुरू पढ़ते आ रहे थे लेकिन जरूरी नहीं कि हम लोग order के थुरू ही पढ़ें ठीक हम random कोई भी ग्रुप लेकर पढ़ सकते हैं लेकिन हमें order पता होना चाहिए हमें seriority order पता होना चाहिए उसी के according हम लोग नाम निक पाएंगे क्योंकि competition exam में न हमेशा mixed वाला portion आता है अभी हम state level के exam की बात कर रहें तो mixed वाला portion मतलब कि वहाँ पर different different fg लगे होंगे तो उसके corresponding आपको suffix पता होना चाहिए प्रिफिक्स पता होना चाहिए जो जो बाते हम लोग ने कर रखी है ठीक है तो यह सारी बात है तो पिसली क्लास में अल्कॉहल देखा था अगर आपको याद हो seniority order अल्कॉहल से तो अल्कॉहल अल्डिहाइट की टोन अल्कॉहल थायोल ऐसा था आपको याद है यह जिस महापर थी अगर आपको पहले का याद आ रहा हो तो तो अल्कॉहल की बात करने के बाद हम start करते हैं आज दो करेंगे हम लोग फटा फट जरा आप देखो माले यह जैसे छोटा सा गुरूप है ना बैसिकली इस इसके कंपाउंट्स अपन लोग को पढ़ने ही नहीं 11 12 में 12 की बात करें तो अल्कॉहल मुझे 12 में पढ़ना है अब जिस टाम करें टाइम अगरी आप वीडियो देख र करनी है ना जरूरी नहीं कि हम इनके कंपाउंट्स के बाले मुझे पढ़ना है नहीं पढ़ना नहीं हampa दॉसि नेमींग ही करना ही है तो अब आज बात करें सर नहीं नहीं आएं तो फिर से सर वही सारी बाते कर लेंगे, हमने फटा-फट पूरा बॉर्ट का यूज़ करते हुए, अबर हम बात करें, फिर मैंने पास क्या है, ऐसे अचे, फिर हम क्या देखते हैं सर, सेकंडरी सफिक्स क्या यूज़ होगा, फिर हम किसकी बात करते हैं, ऐसे अगर यह प्रिफिक्स यूज़ होगा, तो कैसे यूज़ होगा, ठीक है, तो जब आप देखो, सेकंडिर सफेक्स इसका है थायोल प्रेशेक्स मैं नित्यम लोग मरकेप्टो ठीक है ऐसे जैसे कि हम एक्जामपल बताएं इसे कि यहां लिखा है आर एसेच तो नाम इसका क्या होगा अलकेन थायोल क्या बोलेंगे हम लोग अलकेन थायोल ठीक है कहने मतलब सरी है कि अगर सीस्तरी ऐसेच लिखा हो तो वनकार्मन से तुसर मेथेन होता है तो हम लिख देंगे मीथेन थायोल ठीक इसका एक कॉमन नेम है क्या है सर common name हम बोलते हैं इसको मेथिल मरकेप्टन मेथिल मरकेप्टन यह इसका common name एठी क्या आप ध्यान में रख सकते हो common name मौला पाठ अभी तक हमने बहुत सारे common name के बात किया अगर आपको ज्याद हो तो जैसे सारी यह यूज हुआ आपको जाएगी एथिल मरकेप्टन वन टू तो हम क्या बोलेंगे सार एथिल मरकेप्टन है ना यह चीज ओ मैंने क्या हाँ एथिल मरकेप्टन तो इसका common name मैंने लिख दिया एथिल मरकेप्टन इसका क्या है common name तो बेसिकली यह गैस है जो कि LPG सिलेंडर में यूज होता है जो domestic house में हम यूज करते हैं तो जो हमारे घरों में यूज हो रहा है ना LPG अब बेसिकली क्या कि LPG जो मेरे पास गैस है इसा हम बोलते है लिक्वी लिक्वीड फाइट पेट्रोलियम गैस तो गैसों का हम 11th क्लास में पढ़ते हैं जो मेरे पास एक स्टेट ऑप मैटर रफिर उसम गैसे स्टेट के नाम पर जानते हैं तो बेसिकली जो हमने जो हमें LPG गैस कर रहे हैं उसमें कोई स्मेल नहीं होता है ठीक है ना जो जनली होती है गैस है तो अगर माल जीज होगी तो मुझे पत स्टेटन गैस है ठीक है इसका पेसी सर क्या होगा वन टू से क्या होजाएगा एथेन तो हम बोलेंगे इसको इथेन थायोल क्या नाम होगा सर इथेन थायोल जैसे की अलकेन थायोल तो मेथेन थायोल ऐसे ही एथेन थायोल ठीक है इथेन थायोल इसका फेमस क्या है एथिल म उसे नोटेशन यूज कर ले डिफरेंट डिफरेंट कॉंपटिशन वरा तो आपको पता ही है कि वह एक हाइपोथेटिकल कोशन मना देता है जो कि रियल में एक्जिस्ट करता हो ना करता हूं उससे को मतलम नहीं है तो आप देखो तो सर मुझे दिख रहा है कि SS लगा है यहा आफ बार हमने बातक हार है इसकी तो सर लेखेंगे हम इसकी आएफ ने पर कर्वेमर कि यहाँ है भूंति कि सर नाम Teacher अलकेन थायोर, तो क्या हो गया, ब्यूटेन थायोर, ठीक, इसलिए आपको बस ध्यान करकना है, प्रिफिक्स लिखते वक्त, अलफा वेटिकल ओडर, ठीक, यह, तो आप ऐसे डारेक्ट टिक कर सकते हो, उस वाले ओप्सन पर, जिसमें यह अलफा वेटिकल ओडर, फॉलो हो रहा हो, है ना, जिसे लिए लोगो, अम देशे कि माल लेजिए, इसे मुझे, है ना, ऐजब मर्केप्टो लिखना हो, तो सर कैसे करेंगे, तो आपको तो पता ही है, कि प्रिफिक्स में तब तो योज होगा ना, जब इस से कोई सीनियर ग्रूप लगा हो, तो सबसे सीनियर हो गया, counting यहां से 1, 2, 3, 4, 5, 6, या फिर 1, 2, 3, 4, 5, 6, अब इसका नाम हम क्या करेंगे, इसको हम प्रिफिक्स में यूज करेंगे, पहले भी बात कर चुके हम लोग, जो मेरे पास main functional group होता है, उसके corresponding हम लिखते हैं, secondary suffix है, और जो अपना प्रिफिक्स है, जो पाजिके अ यह ना, मरकप्टो, ठीक, cyclohexane है, cyclohexane, अब तो एकोशन किसका बन गया, carboxylic acid का है, इसकेस में नाम क्या होता है सर, carboxylic acid है ना, तो hexane carboxylic acid, 1 पे है ना, तो 1 लिख सकते हैं, hexane 1, carboxylic acid, या लपा, हम, तो 4 मरकप्टो, cyclohexane, carboxylic acid, 1 पे है तो, हना, हम इसा 1 पे ही रहेगा, तो 1 को महटा सकते हैं, तो cyclohexane, carboxylic acid, ठीक है, इसका मतलब है कि सर, different different, FG को लगा के, ना, हमारे पास, हना, questions बनाए जा सकते हैं क्या, जी हाँ, बिल्कुल, आप देख लो, यह लगा हुआ है, तो दिख रहा है मेरे पास, है, आप ए, तीन functional group है, OH, SH, CWH, senior con, CWH, उसके बाद कौन senior, उसके बाद कोई नहीं, सरे से तो नहीं देखते हैं, जो senior है, एक ही तो था senior, और फिर बात में, सब के responding हम लोग प्रिफिस का नाम लिखते हैं, तो यह senior होगे, अजल्लब यहाँ से counting हो लिए है, अब आप देख रहा है, यहाँ से count करेंगे, इधर तो हम आएंगे नहीं, position देखने हैं ना, बे, sum करना है, तो 1, 2, 3, 4, 5, ठीक है, करके आप देख लो, 3, 2, 5, 6, 6, 4 कितना होगा, 10 होगा, यहाँ दोको, 1, 2, 3, 3, 4, 5, तो 5, 4, 9, 9, 3, 12, and 1 कितना हो जाएगा, 13, लोगे संगूल कर रहा हूँ, है ना, तो इधर से counting right है, अब सब के corresponding नाम लिखेंगे, हम लोग प्रिफिक्स वाला, याने प्रिफिक्स का में इसा हम लिखता है, अल्फा बेटिकल उडर से, तो आप देख लो, इससे हम लिखेंगे हैं, हाइड्रोक्सी का मतलब H, इससे लिखने वाले हम मर्केप्टो, मर्केप्टो का मतलब M, नाइट्रो लिखने वाले हैं का N, तो पहले H आएगा, तो सरकाइक लूमे, टो हाइड्रोक्सी, ठीक है, थ्री, मर्केप्टो, हाणा, फिर, फोर नाइट्रो, फोर नाइट्रो, नाइट्रो लिखाई है, ये मेरे पास है, साइक्लो, पेंटेन, हम, साइक्लो पेंटेन, कालवॉक्स लिख अचिड, ठीक ही आला पार्ट, टो हाइट्रोक्सी, ऐसे नहीं लिखा मैंने, अल्फाबेटिकल ओर्डर से हैंना, तो पहले H आएगा, फिर क्या M, फिर N, तो 2 हाइट्रोक्सी, 3 मरकेप्टो, 4 नाइट्रो, साइक्लो, हैक्सेन, क्या लिखे मैंने, ये पेंट है ना, 5 करबन की, तो साइक्लो, पेंटेन, कार्बोक्स लिख ऐसे, ठीक है, तो सिंपल साइए है, जहां पे हम लोग, एसेज के निमिंग को लेकर, बात कर सकते है, तो इसमें हो सकते है, कि आपको, डबल बॉंड वेगर आभी मिल गया है, ये ना, चलिए तो हम आगे बढ़ते हैं, पहले बितना नोड करें, दिख लिए तो इसमें आप जैसे कि आप देख सकते हो, डिफरेंट डिफरेंट सवाल बनाए जा सकते हैं, जैसे कि आप देखो, जैसे कि आप देखो, सर काउंटिंग नास हो, यास हो जाएगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ठेक, देख रहा है आपको, hydroxy and मेरे पास markeptor, so 4, hydroxy, 5, murkeptor, है ना, cyclohex, 2 पे एन है, cyclohex, 2 एन, है ना, 1 पे काई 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 से, so 1, carboxylic acid, इस तरीके से, क्यों, जैसे मेरे पास, अब आप और देखो, यह देखो आप, ठीक है, तो देख रहा है सर, कैसे हो जाएगा, main group तो यही है, 1, 2, 3, इधर चलोगे आप, position तो सेम रहेगी न, इससे natural होने वाला है, इससे क्या, ethane, तो 2, 3, lower sum goal fail, तो alphabetical order follow, ठीक है, यह चीज, तो आपको देख रहा है, पहले E आएगा, तो सर, 2, ethil, 2 ethil, 3 nitro, 3 nitro, यह क्या है, cycloprop है, cycloprop, 1 in, एन 1 पर क्या जाएगा, अब देखिए, लिखा है SH, SH से क्या लिखता है हम लोग, थायोर, अब आपको याद हो, तो इसमें E की चलता है, थायोर, तो probe 1 in, एन 1 पर क्या हो जाएगा, थायोर, ठीक है, यह चीज, कैसा असर किया नहीं, main group तो यही है न, यहाँ से counting होगा, आप इधर चलो या इधर चलो, lowest sun rule तो fail होता है, तो किस पर आता है हम, alphabetical पर, यहाँ से E है, यहाँ से N है, तो E की position lowest पने चाहिए, तो 2 और 3 है, 2 ethyl, and 3 nitro, and cycloprobe है यह, cycloprobe, 1 पर Eन लगा है, 1 पर Eन, and 1 पर SS से, SS से के लिख्टरा में थायो हो, ठीक, यहाँ से, अब जैसे की और देखो आपनो, जैसे इसको देखो, main group कौन साथा, C-O-H, C-O-O-H, तो यहाँ से काउंटिंग होगी, 1, अब आप देख लो, और हम यहाँ से 1 करें, किधर भी जाते हैं, किधर भी जाते हैं, तो मेरे पास क्या होगा, यह ना, lowest symbol पर फेल हो जाएगा, तो आप इसको देखो, यह चीज, एथिल है, ठीक, E, तो पहले एथिल E आएगा, यहाँ से हाइड्रोक्सिल का मतलब H आएगा, मर्केप्टो का मतलब M आएगा, तो E पर आना चाहिए, तो 2, फिर 3, फिर 4, तो काउंटिंग हो जाएगी, 1, 2, 3, 4, है ना, यह चीज, सही है, सर, क्या लुग दूँगा, मैं, 2, एथिल, है ना, 2, एथिल, एके बाद क्या आता है सर, एके बाद H आता है, सो, 4, हाइड्रोक्सी, है ना, एड्री पर क्या हो जाएगा सर, मर्केप्टो, एज आप्रिफिक्स काम करेंगा, ना, साइकली, उयूट है यह, साइकली, ठीके, आप जोगो 2 पर इन लगा है, तो, 2 इन, साइकली, 1 पर क्या है, क्या है, 202 ईन, 2 पर Андिक, संभाएगैं, क्या क्या है, आपने, में ग्रूप तो यह है, जो बचा सब प्रिफिक्स, काउंटिंग यहां से होगी अब इधर चलो आप चाहिए इधर चलो लोई संबूल तो फेल होता है पिरम किस पर आते हैं अल्फा वेटिकल ओडर पर जाते हैं तो सर यहां से मुझे पता है एथिल का ई आने वाला है तो पहले ही पास पढ़ना जी तो वन टू थ्री फॉर मैं कर लिया एप एल्फा वेटिकल ओडर के कोडिंग तो 2 एथिन तो फिरम यहाए गा तो टू एथिन फॉर हैड्रॉक्सी 3 मरक्टो ठिक और यह साइकलो भीट है अना साइकलो ब्यूट टू पर इन है साइकलो भीट 2 इन एन गार्वन पर क्या है सी डवले में आर पासली क्या हुआ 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 है हुआ हुआ है ठीक है यह बात समझे मारी है यह अला पार्ट ठीक तो आप देखो समझ पा रहे हो मेन गुरूप कौन सा है COOH कार्बोकसलीक ऐसे डूबला आनोर्स मेरे पास या है प्रिफिक्स एकि देख है यहां पर कोई ओवस्फ नहीं लगाए दिख रहे हैं कोग ओच यह कार्बोकसलीक ऐसेड लिखा है सचा दपॉल ओट थी क्या है Allah फ्री मिला यू थी खात लिखे बाट गांव कराथ इससे मुझे पता है एथिल होगा इससे मेथिल होगा है ना इससे मेरे पास क्या होगा मरकेप्टो होगा ठीक है क्या होगा मरकेप्टो होगा ठीक एंड यहां से मेरे काम हो जाएगा तो अब यहां पर तो होँसा डाउट आएगा आप लोग को कि मैं क्या कुरूँ पहले मेथिल लुखूँ या फिर पहले में क्या लुखूँ अब देखो ज़रा अच्छा यह case मेरे पास ऐसा हो नहीं सकता है ठीक है यह by chance मैंने लिख दिया ठीक लेकिन ऐसा आपके साथ नहीं आएगा तो हम पोजिशन के साथ लिख देते है ठीक तो मै यह भी एथिल यह मरकेप्टो इस विए से मैं वह लिखा था ठीक तो लिखने स्टार्ट करते हैं पर इसको पहले लिखेंगे तो आपको देख रहे है यह मैंने पास नाइट्रो का मतलब एन होता है पहले यह आएगा तो आपको देखो यह साही है ना वन टो थ्री फॉर फ 5,6,7,8,9,10 ठीक है तो 5,6 पर एथिल लगा है तो हम क्या करेंगे सर 5,6 डाई एथिल ठीक है यह चाहिए यह जाएगा फिर 7 मरकेप्टो ठीक है M के बाद N आएगा 4,9,4,4,4,4,9,4 ठीक है यह चीज़ फोर पर क्या आगया नाइट्रो ठीक है टेंस है क्या होता सर डैक होता है टेंस होता है सर जी डैक, non-डैक जाएग टू पर एन है सर डैक, 2 इन ठीक है 1 पर लेगा CWH, इस case में नाम क्या होता सर? OIC Acid, तो सजी नाम हुआ, 5,6 Diethyl, 7 Merkepto, 4 Nitro, पुरा क्या DEC है? DEC 2 E, 4 Nitro, DEC 2 E, and 1 पर OIC Acid, तो 1 OIC Acid, ठीक है? आपको बताता ना, कि जब CWH का ये count होता है, तो हम OIC Acid लिखते हैं, जब नहीं कि दो तो Carbosalic Acid लिखते हैं, इसको हमने पहले बाग कर रखी है, तो इस तरीकी से मेरे पास naming हो सकती है, ठीक है? तो ऐसे हो चाहो तो हम लोग ऐसे hypothetical questions बना सकते हैं, तो अभी देख हमने किस इस पर बात की Mark Captain पर यानि कि हमने बात की थायो अलकोहल पर, अब हम देखते हैं, Naming of LD Heights की, ठीक है ये lecture थोर सा बढ़ा होगा आज के लिए, ठीक है तो इकता नाम हो गया, अब देखिए हम बात करते हैं, Naming of LD Heights पर, किस पर LD Heights पर, ठीक है? तो इससे पहले आपने High School में आल तो मरक्यप्टों पर इतनी बाते बहुत हैं, बीस मिनट तर, हाँ जी, तो सर्ण हम बात कर रहे हैं, Naming of LD Heights, LD Heights मतलब सब C, चो, या फिर C, चो, या फिर हाँ जी, या फिर C, चो, यहां से चैनि स्टार्ट है, C, ठीक, ऐसे ऐसे नाम हो, इसको लिखा होगा, ऐसा ऐसे, यह CS3, चो बोल देंगे हैं, लेकिन यह मेरे पास ग्रूप है, C, चो वाला, ठीक है, मतलब C, हो, अगर मैं ऐसे लिखा, तो यहां से चैनि स्टार्ट होगी तो वही सर, फिर से, FG कौन होगा, सेकेंडरी सफिक्स के नाम पे, क्या होगा, प्रिफिक्स के नाम पे, क्या होगा, क्योंकि यह प्रिफिक्स वाला ना, यह पार्ट हम हाई स्कोल में नहीं पढ़ते हैं, इलेवंध क्लास में नहीं पढ़ते हैं, पढ़ाय जारा आपको, तब मानों चल लाए उनना पता मी जल्दा क्या हो रहा है तो आप देखो तो सर गुरूप तो मेरे पास यच्चो है अलग अलग फोटो वहां में बना रखी इसकी फोटो अलग अशी हो सकती है सेकेंडर सेफिस के नाम पर एक बात आप जानते हो अल दूसरा यह होता है कार्वेल्डी हाइड क्या बोलते हैं सर कार्वेल्डी हाइड अब मैं पहले बात कर चुका हूँ ऐसी निमिंग का भी होती है जब साइकलिक वाला हो या फिर जब सियर्चो कार्बन इंक्लूड ना ह कार्बन तू comprom today जब नहीं होंता है तो क्या लिखते हम कार्वेल्डी हुप ठीके कारबिल डिये, इस पर हम भी बात करेंगे अच्छे से, prefix में सर्ण नाम है, दो नाम है, एक को बोलते हम FORMIL, FORMIL, दोसरा नाम है OXO, क्या नाम है सर, FORMIL and OXO, कैसे कैसे काहनी है, दोनों की अलग लग काहनी है, बैसिकली इस काहनी को लेकर ने, कॉम्पेटिसन में सवाल आता है, हना, तो आप दिरा देखो, एक्जामपल लेखने के करके, यसे मैंने देखा, सबसे पहला मैंने लिखा, HCHO, common name, FORMIL, DEI, HCHO, high school में भी पढ़ा है आपने, बहुत ही खुबसूरत है इसका नाम, common name, क्या है, FORMIL, DEI, 1 carbon, sir, meth होता है, तो हम क्या बोलेंगे, methane, 1 पे L, meth, single bond से in, 1 पे क्या लगा है, L, तो नॉर्मल जब इस carbon को लेकर की counting होती है, carbon को लेकर ही counting होती है, तब क्या बोलते हैं, हम लोग, L, तो METHANAL, 1 पे हमेशा है, तो क्या बोलनेंगे हम, sir, METHANAL, METHAN1 या फिर METHANAL, जैसे और, CS3, CS2, common name, Acetyl Dehyde, common name famous है, Acetyl Dehyde, 1, 2, 2 से क्या जाएगा, sir, ETHANAL, क्या हो जाएगा, ETHANAL, ठीक है, यह चीज, जैसे, CHO यह कर सकते हैं, ठीक है, यह देखवा आप, ठीक है, counting यहाँ सो होती है, 1, 2, 3, 4, 2 पे लगा है, sir, तो 2,2, DIMETHAL, है न, force है गया होगा, butane, तो butane, तो butane, ठीक है, इसका मतलब कि, sir, अगर मैं 2 यूज करना हूँ, तो, ठीक है, ऐसे लिखा होता है, बुक्स बगरा में, या फिर मैं बात करूँ, अगरा में, ये तो अगरा में, ये तो अगरा में, तो देख रहे हैं आपको, CHO लिखा ये, ना की CO, अगर उसके बात कराएंगे, CHO या CHO, तो अगरा, 1, 2, 3, 4, 5, 5 से, sir, क्या होगा, pent, single bonds in, so pentane, 1,5, diol, कहना माँ गए, sir, pentane, 1,5, diol, ये से माल लीजे, ये यूज हो गया, sir, कैसे, CHO and CHO, या फिर ऐसे लिखा हो गई, दिख रहे हैं, CHO, CHO, 1, 2 हो जाएगा, sir, क्या बोलेंगे, इसे हम लोग, ethane, 1, 2, diol, या फिर इसका एक कॉमा नेम है, तभी मैंने इसको लिखा है, glyoxal, कहना में, sir, कॉमा नेम, glyoxal, तो ये use होता है, GLY, ठीक, glyoxal, glyoxal, ठीक है, ये चीज, तो, photo, sir, कैसे दिख सकते हैं, मुझे, ऐसे दिख सकते हैं, सी अच्चो की photo, तो, अब इसे के लिए, इसमें, इस चीज को लेके, different, different हो सकता है, अभी हम इस प्याते formula, उसो कभ यूज होगा, तो, इसमें तब आप में देखा, कि, sir, इसमें तो, मेरे साथ, वो different, different, खेल, खेल सकता है, इस तरीके से, वो edge कर लेगा, ऐसे edge कर लेगा, एंड वो ऐसे बना देगा, तो, sir, इसका नाम कैसे लिखेंगे हम, ठीके, तो, आपको simple लिख रहा है, ये carbon है, CHO लिखा है, पहले तो आप इसमें पैचाना ना, FG कौन से, FG, sir, कौन है, CHO वाला गृप है, CHO, CHO, दिख रहा है, 1, 2, 3, तीन carbon के chain है, 2 पे लगा, methyl 2 पे लगा, ethyl, sir, क्या लिखेंगे हम लोग, 2 ethyl, 2 methyl, है ना, count 1, 2, 3, तो प्रोपेन हो गया यह, sir, 3 carbon से, प्रोपेन, 1, 3, डाई अल, क्या नाम हो गया, sir, प्रोपेन, 1, 3, डाई हो जाएगा, अल, ठीक है, तो ऐसे नहीं हो सकती है, अब जैसे आप देखो, है ना, तो बस वही अपना यह वाला, example, ठीक है, माइक का मेंसा फस्ता रहता है, ठीक, तो यह, इसको जैसे वो और खुब सुर्ट बनाए, आपको तो पताएए ना, इस तरीके से, एमी लिख देगा वो, ठीक, एसे कर लेगा वो, ठीक, दिख रहे हैं, ऐसे, तो सर्म यहां से मुझे बात समय में आती है, कि एक तो गुरूप लगा हुआ है, सर कौन सा गुरूप लगा हुआ है, CHO लगा हुआ है, कहां से दिख रहा है सर, यह दिख रहा है, CHO, अच्छा, जो यह लिखा है ना, CHO, इसको हम CH2O भी लिखते हैं, कहां गया, CH2O, मतलब, यह लग जो आदमी है न, यह आदमी, ऐसे भी इसको लिखा जाता है, CH2O, इसका मतलब भी फॉर्मेल लिख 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 है, ठीक है, तो सर्ब मुझे, काउंटिंग तो यही से करनी है, कहां से करनी है, इस वहले कार्बन से करनी है, हो जाएगा, नाम देखो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, क्योंकि काउंटिंग तो मैं वहां से करता हूँ, जहां से FG पास पड़ था, अगर FG में कार्बन है तो वही से करता हूँ, ठीक है, सब मेरे पास क्या है, साइट चेन है, कहां कहां पर सर, 3,4, डाइ एथिल, एनसर 5, मेथिल, एनसर, 2, नाइड रो, एनसर 2, यह को साइकलिक कंपाउंड है क्या, नाई, साइकलिक कंपाउंड नहीं है, इस तरीके सी लिखा है, सेवन से क्या हो जाएं का सर हैं सिंगल बॉंड से एं है अपतेन वन पर अले हैं तो हैं आपको पता है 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 अपने ध्यान दिया और यह ए तो जब भी यह वावेल होगा यह ई-ई-ई-उ-उ-उ-उ- तो सर वह इसका मतलब कि इस तरीके से सवाल बना सकता है एंड इसमें जैसे कि वह जैसे कि भाई साब वह थोगा साथ डिफ्रेंट कर ले मतलब कि वह अपने डबल बॉंड इंक्लूड रवा दे तो इसको देखके पचान पा रहे हो आप कि इसमें CHO ग्रूप लगा हुआ है क हम लोग सब BLN यूज़ कर रहे हैं कोई कोंपरेशन वाला BLN यूज़ करता है हमने BLN से ऐसा फिकना सीख लिया था ठीक है तो इसका आप इस्टेशल फामुला मॉल्कुला फामुला सब लिख सकते हो ठीक है तो आप उदीर 1 2 3 4 ठीक है तो 2 पे तो साइट चैन लगी है 2 ग में लिखूंगा 1 पे अल अगर में 1 कोटा दो तो इनल इनल ठीक है तो यह चीज़ तो 1 2 3 4 तो सल नाम होगे 2 ब्रोमो ब्यूट 3 इन 1 पे अल ऐसे उसी इप चलने हम प्रिफिक्स पे वर्ड रूट पे सफिक्स पे ठीक है सफिक्स में दो बाते प्रामनी सफिक्स जो हमने लिखा इन सेकने सफिक्स जो लिथा अल ठीक है यह बाते हैं चलिए अभी ते हमने फिला लित्वी बाते की कि अगर अल वाला पार्ड यूज होता है ना एंट्स या चोट टू टाइम हो तो सब ऐसे नेमिंग होती है यह फॉर्मिल अग्जो कब आएगा यह होगा प्रिफ जौ अब फॉर्मिल कब यूज हो का ब्लहा इस पर ची कहा नहीं है तो सर्फ फॉर्मिल तब यूज होता है चेब स devoted कारवन के हैं तो हम आते हैं सर क्यांव है अभी तक तो सब्सफिक्स युज़ गूँगा अब बात करते हैं कारविल्ड हैड कभी उस होगा कि जैसे माल लेजे साइकलिक वाला मुझे उस कर लें यह है, और यह हुआ है, तक तक मैं दिखा नियुआ मैं बोल ला हुआ हूँ, जब शिर्चो कारवन इंक्लूड होगा काउंटिंग में, जैसे ओपेंचेन वाला हो, तक मैं का लगाता हूँ, और लगाता हूँ, ठीक है, लेगि जब शिर्चो ना ऐसा साइकल के साथ लगा हो हुआ या फिर कुछ ऐसी सिच्वेशन बने कि सिच्चो मेरा ऐजब प्रिफिक्स वर करें अलब जब सिच्चो वाला सी का कार्बन इंक्लूड नहीं हुआ है एंड शिच्चो मेरा एक फंक्ष्णल ग्रूप है तब हम क्या लिखते हैं कार्बल्ड हाइट टीक है तो एक्जाम्पल समस्वाश्टे फटा फट इस केस में हम पहले बात कर चुके हैं कि इस ग्रूप को और साइकल को मिला के कोई चेन नहीं बनती है तो मेरे पास दिख रह साइकलो एक्सेन ठीक है एंड इस केस में कार्बल्डिहाइड साइकलो एक्सेन कार्बल्डिहाइड ठीक है इसका मतलब सर जी ऐसे वाले केस में न ऐसे वाले केस में आप देख लो ठीक है आपको देख रहा है गुरूप कौन सा लगा है सर C8 पचान पार हो न तो 1 ठीक है यहां से काउंटिंग कर लेंगे 1 2 3 4 ठीक है इस तरीके से तो आपको देख रहा है 3 और 4 ठीक है तो 3,4 डाई एथिल साइकलो द्यूटेन 1,2 पर क्या है सर 1,2 डाई कारवल्डिहाइड 1,2 डाई कारवल्डिहाइड ठीक है यह लाकेस अच्छा सर इसका मतलब कि सर अगर इस तरीके से कोई और मेरे पास आजाए है जैसे कि आप यहाँ देखो ठीक है यहाँ पर अगर मैं उवेच लगा दूँ तो आपको दिख रहा है पहले तो आप पैचानों इसमें कितने अफजी है अभी तो आपको पता ही है कि सी अच्छ लगाई है यहाँ पर एच है दिख रहा आपको सी एच्छो अल्डिहाइड ग्रूप लगाए अन एक ओवेच लगाए ओवेच के मतलब अन एलकोहल तो आपको पता है अल्डिहाइ एज़ा काम करेगा प्रिफिक्स और वेच का प्रिफिक्स में नाम होता है सर हाइड्रोक्सी पढ़ाए न हमने तो सर क्या करनेंगे हम लोग तो यहां स्काउंटिंग हो जाएगी वन अब देखा वही फिर वन कहीं भी जाए सेम पड़ता है यह लगा मेथिल यह लगा एच तो पहले है चाता है तो टू थ्री ठीक है तो टू हाइड्रोक्सी है ना थ्री कॉमा थ्री यह डाई मेथिल है ना क्यों सर टू हाइड्रोक्सी हो गया थ्री कॉमा थ्री डाई मेथिल है ना आप दोखो यह साइक्लो प्रोपेन है साइक्लो प्रोपेन ठीक साइक्लो प्रो इसका मतलब सरी है कि इसको मेन रखते हुए और साइड चेन लगा कि हम लोग ऐसे लेमिंग कर सकते हैं इस केसे मैं लिखता हूं कार्बल डी हाइड अच्छा जब यह ऐजब प्रिफिक्स हो जाए अभी तक नहीं यूज हुआ है तो क्या काम होगा सर तो आप देख लें इसमें अगर मैं जड़ा स्पेस पुरा यूटिलाइज कर लो हूं यहां साम इतना स्टार करते हैं जो भी अपना हो जैसे आप देखो एक सर मेरे पास कंपाउंड लिखा है ऐसे CH2 CH4 CH2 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 इसके दो नाम हो सकते हैं एक तो यह वाला 1,2,3 एंड क्या लगा है 1 पे 2 पे 3 पे CH4 ग्रूप इस वक्त यह सब ही मेरे पास क्या है में फॉस्वर ग्रूप है थ्री कार्बन से सर होता है प्रोपेन 1,2,3 तीन है तो क्या लिखेंगे सर लोग ट्राइग क्यों CH वाला कार्बन इंक्लूट हो नहीं हुआ काउंटिंग में तो कार्बिल डियाइड तुसर क्या नाम हुआ प्रोपेन 1,2,3 है नाम ट्राई कार्बिल डियाइड एक तो यह नाम दोसरा सर्ण इसमें एक और किसी कुमा ऐसे भी कर सकता था CH2, CH4 CH, CH4 CH2, CH4, ठीक है 1,2,3,4,5 ठीक है अब यह ऐसा प्रिफिक्स काम किया ऐसा प्रिफिक्स ठीक है तो जब प्रिफिक्स में होता है तो इसके दो नाम थे औक्सो एंड फॉर्मिल अम देखते हैं ना औक्सो एंड एंड फॉर्मिल औक्सो एंड फॉर्मिल तो आप जब देखो यह प्रिफिक्स में है और इस प्रिफिक्स वाले अल्ड है का कार्बन काउंटिंग में इंक्लूड है क्या नहीं इंक्लूड है ना तो जब यह कार्बन counting में include नहीं होगा लडिएड बढ़ा है तो हम नाम यूज करते हैं फॉर्मिल जब सी अच्चो का ये carbon counting में include नहीं होगा तो ये अपने वासा में लिख लेना आप लोगा क्योंकि एक केस और बनता है जब ये carbon include हो तब क्या लिखेंगे हम लोग उस पर भी हम आ रहे हैं तो थिलाल सर यहां से नाम हम लिख देंगे थ्री फॉर्मिल फॉर्मिल कब लिखते हैं जब सी अच्चो आज़ा प्रेफिक्स काम कर रहा हो और इसका carbon counting में include नहीं हो तो थ्री फॉर्मिल हो गया अब आप देख लो 5 है ना मेरे पास 5 से सर क्या होता है पेंटेन और 1,5 डाई अल अल लिखेंगे ना योगि इस case में तो भाई सब अल लिखा चाता है पढ़ेते हैं अभी हमने तो 3 फॉर्मिल पेंटेन 1,2,3,4,5 तो पेंटेन 1,5 डाई अल ठीक यह चीज़ इसका मतलब सर आप वाला बताओ चर इंक्लूड होता है तब तो ज़र आप देखो मैं वही बना रहा हूँ आप यह देखो कौन-कौन से अब जी लगे हुए देख रहा है C-O-H-C-H-O एक लगा है कार्वोक्सिलिक अचिद दूसरा क्या लगा है अल्डियाइड तो कार्वोक्सिलिक अचिद वाला पार्ट जो है यह तो में ग्रूप है यह मेरे पास है न में फंक्शनल गूप में फंक्शनल गूप तो counting तो यही से start हो नहीं है सर तो 1 और counting सर कैसे होती है गुरूप के साथ साथ longest carbon atom की चेंग तो 1, 2, 3, 4, and 5 L-dehyde में भी carbon है तो उसका भी carbon count में होगा 5 यह है अच्छ है नहीं होगा तो वह मिधिल माननेगे ना तो यह हो गया तो C-H-O L-dehyde group था C-O-H-Carboxyl group था ठीक है तो अगर मैं इसमें counting है तो 1, 2, 3, 4, 5 ऐसे होगा अब मुझे बता है कि साल यह main functional group है तो इसका मतलब के सर ना अब की बार जो L-dehyde है वो as a prefix word prefix काम किया है एंड L-dehyde prefix में काम करते हुए L-dehyde वाला carbon counting में भी participate होगा है है ना counting में participate हो गया तो इस case में इसका नाम सर होता है OXO क्या होता है OXO तो सर इसका नाम आप लिख दोगे 5 OXO ठीक है pentane 1 पे क्या है CWH है ना इस case में OXO लिखते है तो pentanoic acid है ना तो यह चीज़ तो क्या सर नाम हो गया 5 OXO है ना pentanoic acid यह चीज़ समझे इसी को ना इसी चीज़ को आप जड़ा इसमें देखो माले जे एक ऐसे compound होता टिक हाजी मैं थोड़ा सा ठीक है ना यह चीज़ आप देखो जड़ा थोड़ा से खूब शूरत बना दो ठीक है तो इसमें आप देखो पहले आप पैचानों की ग्रूप कौन-कौन से है फंक्शनल ग्रूप तो आपको देख रहा सर सी डबल ओ एच है मतलब कि दो तो कार्बॉसलिक असीड है एक मेथिल दिख रहा है वो तो प्रिफिक्स में जाएगा और एक दिख रहा सर सी एचो लगा है तो सर काउंटिंग तो मेरी यहां से हो जाएगी तो 1 2 3 4 5 तो 1 2 3 4 5 कहीं से भी तो 1 2 3 4 5 इस केस में दिख रहा सर यह मेरे पास प्रिफिक्स है यह भी प्रिफिक्स है तो यह तो मेथिल है सर और शियह और शिय जो तो सिए चे जो चुआ प्रिफिक्स वर्किया यह फिक्स वर किया पर यह कारबन करफ कंपिंड नहीं तो असका नाम करते है Oxford के असर नाम फ्रू रमिल क्यों होता हता सर नाम कॊर्मिल ए कि मतलब अए है यहना, पहले F आता है, हैना, F, यहना, पहले F आता है, हैना, तो 3-4, 3-methyl, थी पह यहना, 3-4-methyl, ठीक, 4-Carmen से सरप्या हो जाएगा, 4-5 है, हैना, 5 हैना, 1, 2, 3, 4, 5, 5 से सर में जानता हूं, Pentane, पेंटेन, आप देखो, 1,5-dipoic acid, ऐसा सवाल कहां बनता है सर, कॉमपटीशर में, कि जहां आपन डिफरेंट डिफरेंट मल्टिपल ग्रुप्स लगे हो, ठीके तो क्या हो गया सर नाम, 3-4 मील हो गया सर, पहले F आता है, फिर M आता है, तो मैं इसको बार बन इसलिए बोलता हूँ ना, कि मुझसे गलती हो सकती है, तो आप अलफाबेटिकल अटर हमेशा फोलो करना, अगर मुझसे गलती हो गई तो, ठीक है, फिर भी, तो 3-4-3-methyl, वर्डूर्स सर क्योंगा, 5 होगा, तो पैंट से लगे हैं, सब तो एन, सिंगल बोन से कौन, कार्बन, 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 पैंटन चेन, तो पैंटेन, 1,5-डाई-विक ऐसीड, ठीक है, तो ऐसा केस बनता है, समझे, तो यह, सर और सवाल बतादो, ठीक है, तो और जड़ा मैं बताता हूँ, ज़र आप देखो ना, बेस काई वार वो यह करवाता है, साइड चेन के अंदर साइड चेन लगवाता है, अब यह प्योर कॉंप्टिशन में जा रहे हैं हम लो, आप यह देख पा रहे हो, यह मेरे पास में ग्रूप लगा है, 1,2,3,4,5,6, अब साइड चेन है ना, यहाँ पर देखो, 1-2-3-, तो सा पहले मैं उसको ही लिखता हूँ, तो आप देखो जरा, 4 पे है साइड चेन, ठीक है, अब इसमें दोखाव, 1-2-3-, तो मुझे चाहिए है, और तीसरे पर लगा है CHO, दिख रहे है, CHO, अब मुझे पता है कि CHO main functional, CWH मेरे पास main functional group है, इसका मतलब कि CHO as a prefix word कर रहा है, और प्रिफिक्स होते हुए, CHO वाला carbon counting में participate हुआ, तो इस case में सर इसका नाम के लिखते है हम लोग OXO, और तो इसका एक और example, तो 4, 4 पे तो पुरा side chain है, इसमें में सर 3 days पे लगा है OXO, 3 days पे गा है, CHO यानि कि OXO, and 1-2-3 से किया होगा, प्रोपेल, और ये side chain है तो प्र पिल, डैकेट बन्त, ये 4 के बाद आप हाइफन लगा सकते हो, कहीं कहीं बुक में नहीं लगा होता है, कहीं कि लगा होता है, तो 4, 3 dash, OXO, प्रोपिल, ठिक, and अपने पास ये क्या होगया, cyclohexane, cyclohexane, NCWH से, carboxylic acid, ये होला part, समझें, तो इस तरीके से ना, हम लोग OX तो फॉर्मिल यूज करते हैं, फॉर्मिल सर कभी उस करेंगे, जब कार्बन काउंटिंग में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, ऐसा प्रिफिक्स रखते हुए, अगर पार्टिसिपेट कर गया, तो सर मैं क्या बोलता हूँ, इस तरीके से OXO, तो ये एक केस बन गया, 4 पे अगर आप देखो, यही पे खतम करते हैं, ठीक है इस चीज को, सारा मैंने पार्ट बताई दिया है, माली जी कुछ ऐसा हो जाए, यहाँ CHO होगा, ठीक है, कहीं भी CHO ना हो, तो यह H आप मत भूरियेगा, CHO हो जगा किया है ना मैंने, ठीक है, आप देखो जड़ाँ, जगा काम है, जगा काम है, तो आपको देख रहे है, क्या देख रहे हैं सार, देखिए, 1, 2, 3, 4, 5, यह लगा CHO, लगा CHO, एड़ एक साइड चेन है, जहाँ पर 1, 2, 3, 3 पर लगा CHO, ठीक, तो काउंटिंग तो यह हो जाएगे ना, लॉंगेश में 1, 2, 3, 4, 5, ठीक, यह चीज, अब बन के सार यह साइड चेन, यहाँ पर भी देख़ा, इसको मैं बोलना हूँ, इस कारबन को मैं बोलना हूँ, तो दीख रहे हैं, साइड चेन के अंदर साइड चेन है, एं त्री देख पर लगा CHO, अब की बार फिर, हम जानते ही है, अब कारबन के सार, इसको मैं साइड चेन के बाद जो बचा हूँ होता है, प्रिफिक्स, अब प्रिफिक्स में रहते हुए, यह, carbon, चार्बन, counting में, इंक्लूद है, थी अच्चों का, तो हम क्या बोलना सार, यहाँ पर से ही, प्रिफिक्स में काम किया है, नामों का ओग्स तो अब दोखो 3 पे पुरा ये कांट हो रहा है, 3 पे भी 1, 2, 3, 3 डैस पे है, तो हम लिखें कि 3 डैस, पर और सुम, ठीक है, 1, 2, 3, 3 कारबन से प्रोपिल, यानि कि प्रोपिल ब्रैकेट बंद, है न, 5 सर्थ कारबन से क्या हो जाएगा, पेंटेन, है न, and 1,5 डाइल, इस केस पता है न, जब कारबन इंक्लूड हो रहा हो, तो क्या लिखते हम डाइल, तो सर्थ 500 का पेंटेन, डाइल, ठीक है, तो ऐसा, तो यह रहा है, पूरे किसी काने सर, अल्डियाइट की काने, तब एक ही बसना मेरे पास, अल्डियाइट पढ़ लिया, कीटोन नहीं पढ़ा है लियाट कीटोन, अल्कॉल, थायोल, न, दो बचे हैं अभी, कीटोन बचा है, एंड एथर बचा है, तो उसकी नेमिंग करेंगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक हम इतना रखते हैं, आप तरह गौर से देख लो, यह लेक्चर आप रिपीट करके भी देख सकते हो, थोड़ी से अच्छी बात हमने आपे कर लिए, कॉम्पेटिशन पॉइंट अफ यू से भी, ठीक है, तब तक के लिए बहुत बहुत थैंक यू, मिलते हैं नेक्स लेक्चर में,